Hello everyone, welcome back to your खूबसूरत सा चैनल DiGiShala. बच्चों, आप लोगों ने कई बार आपके शहर में या कहीं पर देखा होगा कि कुछ हाथ पढ़ने वाले बाबा आते हैं, ठीक है, उनके पास एक छोटा सा कुछ ग्लास जैसा होता है जिससे वे हमारी हाथों की लकीरों को देख रहे होते हैं, होता है ये, ठीक। या फिर आपने सीआईडी के अंदर डॉक्टर सालुंखे को देखा होगा, जो क्या करते हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट को ऐसा एक लेंस की मदद से, एक ऑब्जेक्ट की मदद से देखते हैं, उसको हम कहते हैं लेंस। क्या कहते हैं? लेंस। बच्चों, ये लेंस आपको कई जगह पर देखने को मिला होगा। आपके कैमरे के अंदर लेंस होता है, माइक्रोस्कोप के अंदर लेंस होता है, हमारी आंखों के अंदर भी लेंस होता है, और ये जो चश्मा मैं पहना हूं इसके अंदर भी लेंस है। तो आइए देखते हैं कितने तरह के हमारे लेंस होते हैं। बच्चों, हमारे दो तरह के लेंस होते हैं, एक होता है कॉन्वेक्स और दूसरा होता है कॉनकेव, ठीक। अब लेंस की खासियत ये होती है कि इसके अंदर अगर इधर से लाइट आ रहा है तो वो इधर को पास हो जाएगा, लेकिन मिरर में क्या होता था, अगर लाइट रे इधर से आता था तो ये रिफ्लेक्ट होके वापस जाता था। लेकिन यहां पर क्या होता है, यहां पर आएगा, ये ग्लास है तो लाइट को रिफ्लेक्ट होना पड़ेगा, तो वो यहां से रिफ्लेक्ट होके फिर इधर जाता है, ठीक। अब हमने क्या किया, जो हमारा ग्लास होता है, ठीक, उससे हमने सोचा कि भाई एक हमारा इधर एक स्फीयर बन रहा होगा कुछ, देखो ऐसा, ठीक है, और एक इधर स्फीयर बन रहा होगा, ठीक है, ऐसा। ठीक, यहां पर भी एक ऐसा होगा कि एक स्फीयर कुछ ऐसा बनेगा और एक स्फीयर कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है बच्चों, ठीक, छोटी छोटी सी बातें हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक। अब देखो, ये हमारा हो गया कॉनकेव और ये हो गया हमारा convex lens, ठीक है। अच्छा, क्या होता है कि convex lens क्या होता है, देखो बीच में मोटा है, ठीक है, बीच में मोटा है तो इसको हम बोलेंगे थिक एट मिडिल और थिन एट कॉर्नर या एजेस। मतलब यहां पर राइट साइड में क्या है, इसके एंड पर कैसा है, पतला है, तो बोलेंगे thin, T H I N, thin at edges. और ये क्या होता है, thick at edges and thin at centre या मिडिल, ठीक है। अच्छा बच्चों, ये जो हमारा लेंस होता है ना, इसका जो मिड पॉइंट होता है, क्या होता है ऐसा, सेंटर होगा, इसका एक सेंटर होगा, इसको हम कहते हैं ऑप्टिकल सेंटर। क्या कहते हैं? ऑप्टिकल सेंटर, ठीक भाई, बहुत बढ़िया। अब क्या होता है, एक ऐसी लाइन, एक ऐसी लाइन जो इस ऑप्टिकल सेंटर से पास होती है, साथ ही साथ इन दोनों सरफेस, इधर वाला सरफेस भी और इधर वाला सरफेस भी, दोनों पर क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है, उसको हम कह देते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। क्या कहते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक। ठीक इसी तरह यहां पर भी एक लाइन होगी जो इन दोनों सरफेस पर परपेंडिकुलर भी होगी और इस ऑप्टिकल सेंटर से भी पास हो रही होगी, इसको हम कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। अच्छा बच्चों, जो हमारा कॉन्वेक्स मिरर होता है इसकी खासियत कुछ इस तरह से है कि अगर कोई भी लाइट ऐसा पैरेलल वाला आता है ना, तो ये क्या करता है, इसको एक पॉइंट पर कन्वर्ज करता है। क्या करता है, एक पॉइंट पर कन्वर्ज करता है, इसलिए इसका नाम पड़ गया है कन्वर्जिंग लेंस। ठीक, ठीक ऐसा ही अगर यहां पर कोई लाइट रे आता है, ठीक, तो ये क्या करता है, ऐसा दूर भगा देता है, दूर भगा देता है, तो इसलिए इसका नाम पड़ गया डाइवर्जिंग लेंस। क्या पड़ गया, डाइवर्जिंग लेंस। ठीक, आसान है, कोई टफ काम नहीं है। अच्छा भाई देखो, अब ये जो जितनी भी लाइट रेस ऐसी पैरेलल आ रही है ना, पैरेलल आ रही है ना, ठीक, अब ये सब क्या हुई, इस लेंस से टकराने के बाद या इस लेंस से पास होने के बाद एक पॉइंट पर जाकर टकरा रही है, इस प्रिंसिपल एक्सिस पर, इसको हम कह देते हैं फोकस। क्या कहते हैं, फो, फोकस। ठीक है, अच्छा, ठीक इसी तरह यहां पर जो लाइट रे आई है ना, ये इस तरह की लाइट रेज आई है, ठीक, ये पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है, तो ये लेंस से पास होने के बाद क्या हुआ, कुछ इस तरह से जा रही है। ठीक, अब इन अब अगर मैं इस साइड पर खड़ा हूं तो मुझे क्या लगेगा कि ये लाइट रे एक पॉइंट से आ रही है। कहां से आ रही है, एक पॉइंट से आ रही है, और वो पॉइंट कहां पर होगा, यहां प्रिंसिपल एक्सिस पर होगा, और उसको हम कह देते हैं फोकस। क्या कहते हैं, फोकस। ठीक है, मतलब इसके अंदर हमको ऐसा अपीयर हो रहा है कि ये लाइट रेस कुछ इस पॉइंट से आ रही होगी, तो इसका नाम क्या पड़ गया, फोकस। ठीक इसी तरह लेंस में दोनों साइड पर फोकस होता है, यहां पर एक फोकस और यहां पर दूसरा फोकस। वैसे यहां पर एक फोकस और ऐसा ही एक फोकस यहां पर भी होगा, जिसको हम F1 नाम देते हैं। ठीक है, अच्छा देखो यहां पर जो लाइट रेज ऐसी गई, ये क्या हो गई, यहां पर रियल में मीट कर रही है, तो जो हमारा convex lens होता है इसका जो फोकस होता है ना, उसको हम बोलते हैं रियल फोकस। क्या बोलते हैं, रियल फोकस। और इसका क्या है, हमको ऐसा लग रहा है, ऐसा अपीयर हो रहा है, तो इसका जो फोकस होता है उसको हम कहते हैं वर्चुअल फोकस। क्या कहते हैं, वर्चुअल फोकस। ठीक है बच्चों, इतनी बात आपको समझ में आई। आगे जो इमेज फॉर्मेशन है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। बच्चों अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में या हमारे इंस्टाग्राम पर जाकर डाउट पूछ सकते हैं। ठीक है बच्चों, bye bye, take care and all the best.